Hello friends, Ruby's cookbook में आप सभी का स्वागत है। सर्दियों का मौसम है और कुछ गर्मा गर्म सूप मिल जाए तो क्या बात है, और थोड़ा चटपटा हो तो मज़ा दुगना हो जाता है। ये बहुत जल्दी झटपट बन जाती है। तो चलिए बनाते हैं Lemon Coriander Soup. एक कढ़ाई को गैस के ऊपर चढ़ा दिया है। इसमें एक बड़ा चम्मच ऑयल डालेंगे, एक टुकड़ा बटर डालेंगे और थोड़ा बारीक चॉप किया हुआ लहसुन और अदरक मिर्ची को दरदरा सा पीस कर हमने डाला है। आप इसे बारीक चॉप करके भी ऐड कर सकते हो। उसके बाद एक छोटा साइज का प्याज को हमने बारीक चॉप करके ऐड किया है। इसके साथ ही थोड़ा सा पत्ता गोभी और बीन को हमने चॉपर में बारीक चॉप करके ऐड किया है। आपके पास जो भी सब्जी हो, गाजर वगैरह, वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। मेरे पास गाजर नहीं था तो मैंने ऐड नहीं किया है। उसके बाद मीडियम टू हाई फ्लेम में इसे थोड़ा सा भून लेंगे। सब्जियों को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इसका क्रंच बना रहे और लहसुन अदरक मिर्ची का थोड़ा सा कच्चापन ख़त्म हो जाए, बस उतना ही भूनेंगे। ये सूप खाने में जितना टेस्टी और हेल्दी है, बनाना उतना ही इजी है। तो देखिए सब्जियों को भुने हुए दो से अढ़ाई मिनट हो गया है। तो धनिया पत्ता का जो डंठल है उसको अब हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। इससे सूप में बहुत अच्छा टेस्ट और खुशबू आता है। तो इसे भी डालकर आधा मिनट हमने भून लिया है। ये सूप विटामिन सी से भरपूर होता है, बच्चे बड़े सभी के लिए बहुत ही हेल्दी है। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे तीन कटोरी वेजिटेबल स्टॉक्स। अगर आपके पास वेजिटेबल स्टॉक्स नहीं है तो आप सिंपल सा पानी ऐड कर सकते हैं। वेजिटेबल स्टॉक्स को डालने के बाद एक बार इसको चला लेंगे। इसमें अच्छे से बॉयल आ गया है। तो एक चम्मच कॉर्नफ्लावर को हमने दो चम्मच पानी में घोल कर रखा है, तो उसको हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। इससे सूप थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। हमें पर्सनली ये सूप बहुत ज़्यादा गाढ़ा पसंद नहीं है, ये सूप थोड़ा पतला ही अच्छा लगता है। उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच गोलकी पाउडर। उसके बाद इसे अच्छे से चला लेंगे और पाँच से सात मिनट इसमें अच्छे से बॉयल आने देंगे। जैसे सारा सब्जियों का फ्लेवर जो है सूप में आ जाए। तो देखिए पाँच से सात मिनट बॉयल किए हुए हो गया है। तो इसमें खूब सारा धनिया पत्ता ऐड करेंगे। धनिया पत्ता को हमने यहाँ पे जानबूझकर बाद में ऐड किया है, पहले ऐड करेंगे तो धनिया पत्ता का कलर चेंज हो जाएगा। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे एक नींबू का रस। आपको जितना खट्टा पसंद है उसी हिसाब से आप यहाँ पे ऐड कीजिए। तो देखिए सूप का कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, ये सूप इसी तरह का पतला ही अच्छा लगता है। तो अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और सर्व कर कर दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये सर्दी का मौसम में गर्मा गर्म लेमन कोरिएंडर सूप बनाइए और सभी फैमिली मेंबर्स मिलकर एंजॉय कीजिए। और ये सूप का रेसिपी अच्छा लगा तो please like, share and subscribe to my channel. Thanks for watching.